दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज और SBI के साथ में टोटल में 6 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Integra Essentia limited. Integra Essentia का जो शेयर प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ 7 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। जी हाँ, 7 रुपए का एक पेनी स्टॉक है। एंड कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस करके रखा है 1:1 के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक स्टॉक है वो 2 स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। हाँ, आप ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी स्टॉक्स हैं वो सब के सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड अब फाइनली कंपनी ने इस बोनस को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस कर दी है, जो कि 11th of January की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Salasar techno engineering. Salasar techno engineering का जो शेयर प्राइस है वो 65 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। हाँ, आप इसे भी एक पेनी स्टॉक कह सकते हैं। इस कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस करके रखा है 4:1 के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको 4 स्टॉक्स का बोनस दिया जाएगा। टोटल में जो आपका एक स्टॉक है वो 5 स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के कितने भी स्टॉक्स हो, आपको हर एक स्टॉक के ऊपर में 4 स्टॉक्स का बोनस दिया जाएगा। एंड इस बोनस को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Franklin Industries Limited. Franklin Industries का जो शेयर प्राइस है वो 44 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। जी हाँ, ये भी एक पेनी स्टॉक है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस करके रखा है 1:10 के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो वो टोटल में 10 स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के कितने भी स्टॉक्स हो, आपका हर एक शेयर यहाँ पे 10-10 शेयर के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो 11th of January की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है पूनावाला फिनकॉर्प लिमिटेड। पूनावाला फिनकॉर्प का जो शेयर प्राइस है वो 435 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है 18th of January को। एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड को लेकर के रहने वाला है। अब 18 जनवरी को कंपनी यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस करेगी। एंड अगर कंपनी ने अपनी डिविडेंड हिस्ट्री यानी कि पास्ट में कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को जितना भी डिविडेंड दिया है उसके अकॉर्डिंगली एक अच्छा डिविडेंड अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली हमें शेयर के अंदर में एक शानदार तेजी देखने को मिल सकती है, because ये कंपनी फंडामेंटली एंड फाइनेंशियली दोनों तरीके से काफी ज्यादा स्ट्रांग है। तो जरूर से पूनावाला फिनकॉर्प के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा एंड 18 जनवरी के दिन इस शेयर के ऊपर में खास नजर बना के रखिएगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। TCS का जो शेयर प्राइस है वो 3800 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है 11th of January को एंड इस मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड को लेकर के रहने वाला है। ऑलरेडी कंपनी ने डिविडेंड को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट एडवांस में ही अनाउंस कर दी है, जो कि 19th of January की रखी जा चुकी है। तो कंपनी यहाँ पे 11 जनवरी को जो भी डिविडेंड अनाउंस करती है, अगर उसका बेनिफिट आप लोगों को चाहिए हुआ तो आपको TCS के शेयर को उसकी एक्स डेट यानी कि 19th of January से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। एंड बता दूं ये थर्ड इंटर्म डिविडेंड रहेगा कंपनी की तरफ से। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है SBI cards limited. SBI cards State Bank of India की एक सब्सिडरी कंपनी है एंड SBI cards का जो शेयर प्राइस है वो 760 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली यहाँ पे ICICI direct करके काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am damn sure आप लोगों ने ICICI direct का नाम जरूर से सुना होगा। अब ICICI direct ने जो है SBI cards के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो काफी ज्यादा शानदार दिया गया है, जो कि 950 रुपीस का है। तो लगभग 760 रुपए से लेकर के 950 रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे ICICI direct expect करके चल रहा है SBI cards and payment services limited के शेयर के अंदर में। अब आपको जरूर से SBI cards को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लेना चाहिए। काफी ज्यादा अच्छी कंपनी है, काफी जानी मानी कंपनी है, काफी नामचीन कंपनी है, साथ ही साथ में ऑन बुक्स भी काफी ज्यादा स्ट्रांग है। तो यहाँ पे काफी हाई पॉसिबिलिटीज बन जाती हैं, एक रैली हम लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हालांकि हो सकता है 950 रुपए तक का टारगेट अचीव होने में टाइम लग जाए, बट हाँ आप एक छोटा टारगेट शॉर्ट टर्म के अंदर में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो SBI cards को मिस आउट मत कीजिएगा, एटलीस्ट आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही 6 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because FinoMedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.